यशवर्धन्स विजडम, ये है आज की इंग्लिश की शॉर्ट स्टोरी। हिंदी में करेंगे इसका ट्रांसलेशन। इस स्टोरी के हेल्प से आप इंग्लिश के हर एक स्ट्रक्चर को बारीकी से सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। इसके साथ ही साथ कई सारे इंग्लिश के नए वर्ड मीनिंग भी यहाँ पर आप सीखेंगे, जो ग्रामर का पार्ट है उसको भी कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यशवर्धन्स, यशवर्धन नाउन है, किसी का नाम, अपोस्ट्रोफी लगकर एस लगा है और इसका जो मीन होता है वो क्या होता है, ये पोजीशन को शो करता है, ऑनरशिप को शो करता है किसी चीज़ की या किसी व्यक्ति की। हिंदी में इसका अर्थ का, के, की से निकलता है। विजडम, विजडम का मतलब है बुद्धिमानी, समझदारी या कह सकते हैं अकलमंदी। तो किसकी अकलमंदी? यशवर्धन की। यशवर्धन वॉज, जब भी हम सेंटेंस बनाते हैं वॉज वर की हेल्प से, ये तो हो गया पास्ट का इंडेफिनिट टेंस और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में इज एम आर की हेल्प से, लेकिन इन वर्ब्स के बाद, इन बी वर्ब्स के बाद आगे आपको कोई मेन वर्ब जो है वो नज़र नहीं आएगी। ये शो करते हैं, ये जो बी वर्ब्स होती है ये शो करती है जो सब्जेक्ट होगा, यानी ये जो यशवर्धन है ये सब्जेक्ट है, इसकी स्टेट, अवस्था को ये शो करता है। इसके बाद में कोई वर्ब यानी वॉज वर्ब के बाद में कोई वर्ब नहीं आएगी, एडजेक्टिव का यूज़ होगा या फिर नाउन का यूज़ होगा। और सिंपल साधारण से वाक्य बनाए जाते हैं। एक्शन वाले ये सेंटेंसेस नहीं होते, वर्ब वाले यानी किसी इन सेंटेंसेस में कोई क्रिया नहीं होती। जैसे यहाँ पर वॉज का यूज़ हुआ है क्योंकि ये जो यशवर्धन है सब्जेक्ट है, ये सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ वॉज का यूज़ होगा, प्लूरल के साथ वर का यूज़ होता है। अ फेमस, एक फेमस, फेमस का मतलब होता है प्रसिद्ध, और यहाँ पर ये जो फेमस है और इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंस नहीं करे, इसको इंटेलिजेंट कर दे, G E N T, intelligent. जो ये इंटेलिजेंट है और ये जो फेमस है ना, ये दोनों ही एडजेक्टिव है। क्या है? एडजेक्टिव है। यहाँ पर वॉज के बाद में आपको कोई क्रिया जो है वो नज़र नहीं आ रही, कोई एक्शन परफॉर्म होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो इस तरीके से ये सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट टेंस का हो गया है, साधारण सा वाक्य। स्कॉलर, स्कॉलर यहाँ पर नाउन है, स्कॉलर यानी कि विद्वान कह सकते हैं, पंडित। ये कौन है? नाउन है स्कॉलर। और कौन है यहाँ पर? ये यशवर्धन है स्कॉलर। कैसा? फेमस और इंटेलिजेंट। तो यहाँ पर इस सेंटेंस को एक्सप्लेन करने का मतलब यही हुआ कि वॉज वर का यूज़ कर कर हम साधारण सिंपल से वाक्य बना सकते हैं जिसमें कर्ता की स्टेट अवस्था की बात की जाती है, कोई मेन वर्ब मुख्य क्रिया का प्रयोग नहीं होता है, कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होता। आगे बढ़ते हैं। ही लिव्ड, वह रहता था। ये जो लिव्ड है ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, रहता था इन अ विलेज। वर्ब की सेकेंड फॉर्म साधारण सा मतलब होगा इसका कि ये पास्ट का इंडेफिनिट टेंस होगा और वो भी अफर्मेटिव होगा। अगर नेगेटिव होता है वहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म नहीं आती, नेगेटिव में डिड हेल्पिंग वर्ब लग जाती है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होता है।
He lived in a village, वह कहाँ रहता था? एक गांव में। वन डे, एक दिन, रॉयल यानी कि शाही, मैसेंजर, मैसेंजर का मतलब संदेश वाहक, केम आया, यहाँ पर कम की सेकेंड फॉर्म है, केम, सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस। टू यहाँ पर जो प्रपोजिशन वो डायरेक्शन को इंडिकेट कर रही है, तो टू द विलेज किसकी ओर आया? विलेज की ओर आया। One day royal messenger came to the village. यहाँ पर रॉयल से पहले अ आ जाएगा, अ रॉयल मैसेंजर। आगे बढ़ते हैं, ही वेंट, तो ये भी सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस हो गया। ही वेंट है, यहाँ पर भी वर्ब की सेकंड फॉर्म है, वर्ब की सेकंड फॉर्म मतलब कि सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस, सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की सेकंड फॉर्म। ही वेंट, वह गया, गो की सेकंड फॉर्म हो गई वेंट, टू, टू डायरेक्शन को इंडिकेट कर रहा है प्रपोजिशन, कहीं कहीं पर ये इन्फिनेटिव यानी टू के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज होता है, लेकिन यहाँ पर ये प्रपोजिशन है। ही वेंट टू यशवर्धन, वो किसकी ओर गया? यशवर्धन की ओर गया। एंड सैड, से की सेकेंड फॉर्म, कहा या बोला। अब क्या बोला? इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है I am, तो यहाँ पर इज एम आर का यूज़ करेंगे हम प्रेजेंट इंडेफिनेट टेंस में, और यहाँ पर इसके बाद में भी इज एम आर के बाद में भी कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा है। सब्जेक्ट जो है, जैसे आई सब्जेक्ट है, इसकी स्टेट या अवस्था के बारे में बात की जाएगी। कर्ता कुछ है, सब्जेक्ट यानी कुछ है या फिर कहीं है, एडजेक्टिव या नाउन का यूज़ होगा। I am a royal messenger, तो मैं हूँ, क्या हूँ? एक रॉयल मैसेंजर, एक शाही संदेश वाहक। The king has called, has के साथ, हैज़ के साथ या हैव के साथ मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, यानी वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है तो वो परफेक्ट टेंस होता है। परफेक्ट भी अगर हैज़ हैव के साथ है थर्ड फॉर्म तो वो प्रेजेंट का परफेक्ट है, अगर हैड के साथ है तो वो पास्ट का परफेक्ट है। The king has called you, यानी कॉल का मतलब होता है बुलाना, तो किंग ने क्या किया है? तुम्हें बुलाया है। प्लीज़ से वाक्य शुरू हो रहा है, यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ हुआ हो रहा है। तो इस तरीके के जो प्लीज़ से हो रहे हैं या फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से सेंटेंसेस शुरू होते हैं, ये कहलाते हैं इंग्लिश में इम्परेटिव सेंटेंस। इसमें एक्सप्रेस क्या होता है? कमांड को कमांड दी जाती है, ऑर्डर दिया जाता है, किसी को रिक्वेस्ट की जाती है, जैसे इसमें रिक्वेस्ट की जा रही है, और इंस्ट्रक्शन या फिर एडवाइस दी जाती है। प्लीज़ कम विद मी, कृपया मेरे साथ आए। यशवर्धन अकम्पनीड, अकम्पनी की सेकेंड फॉर्म अकम्पनीड यानी साथ गया, the messenger to the palace. Yashvardhan जो है किसके साथ गया? मैसेंजर के साथ गया। टू कहाँ पर, किस, किसकी ओर, कोई प्लेस, तो द पैलेस, पैलेस की ओर गया। पैलेस का मतलब महल होता है, एक प्लेस, प्लेस का मतलब जगह, तो प्लेस और पैलेस दोनों का प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट है। फिर आगे है द किंग वेलकम्ड, जैसे ये वेलकम्ड हो गया, एंटरटेन्ड हो गया, दोनों ही वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, यानी सिंपल पास्ट का ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। स्वागत किया और एंटरटेन्ड हिम यानी उसे, किसको? यशवर्धन को एंटरटेन किया। अब एंटरटेन का मतलब क्या होता है? मन बहलाना, दिल बहलाना, किसी का सत्कार करना, और मनोरंजन का मतलब भी एंटरटेन होता है। तो उसका दिल बहलाया कह सकते हैं, मन बहलाया, उसका मनोरंजन किया, इस तरीके से किसने? राजा ने। डैन, डैन का मतलब फिर, दे यानी वे, कौन कौन? किंग की बात हो रही है, यशवर्धन की। हैड, ये जो हैड है ये मेन वर्ब है, मुख्य क्रिया है। जैसे ईट है ना, ईट का मतलब खाना होता है, तो उसी तरीके से ये हैड भी है, यानी ईट खाने के लिए हम यूज़ करते हैं हैव मेन वर्ब का। सेम वैसे ही हैव की सेकेंड फॉर्म हैड हो गई, तो ईट की सेकेंड फॉर्म एट होती है। तो इस तरीके से यहाँ पर खाने के लिए इसका यूज़ किया है, खाने के लिए, पीने के लिए हैड का प्रयोग किया जाता है सेकेंड फॉर्म के रूप में। They then they had the lunch together, तो उन्होंने क्या किया? लंच किया, एक साथ लंच खाया, ईट किया, इस तरीके से। तो यहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, ये सिंपल पास्ट का एफर्मेटिव सेंटेंस है। मेन वर्ब के रूप में यहाँ पर हैड का प्रयोग हुआ है। और दूसरे शब्दों में आप समझ सकते हैं ईट की ही ये सेकेंड फॉर्म एट होती है, वैसे ही हैव की ही ये सेकेंड फॉर्म हैड होती है, और तो सेम सेंस देता है ईट वाला। आफ्टर दैट यानी इसके बाद, द किंग राजा, सेड यानी उस राजा ने बोला, कहा, यशवर्धन, अब क्या कहा इन्वर्टेड कॉमा के अंदर दिया गया है, यशवर्धन प्लीज़, ये भी प्लीज़ से शुरू हो रहा है, एक्सेप्ट यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इम्पेरेटिव सेंटेंस जिसमें कमांड, ऑर्डर, रिक्वेस्ट, इंस्ट्रक्शन या एडवाइस दी जाती है। प्लीज़ कृपया एक्सेप्ट करना, स्वीकार करना, दिस यानी यह बैग ऑफ का, किसका, गोल्ड कॉइन्स का यानी सोने के सिक्कों का, ये वो राजा बोलता है किसको, यशवर्धन को। दिस इज, दिस यह है, तो इज एम आर का यूज़ कर कर साधारण से वाक्य बनाते हैं हम। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में इज एम आर के बाद में कोई एक्शन परफॉर्म नहीं होता है, यानी इसके बाद में आपको एडजेक्टिव मिल जाएगा या फिर नाउन मिल जाएगा। किसी प्लेस की बात भी की जा सकती है, कोई कहीं पर है ऐसा भी सेंटेंस हो सकता है। This is a gift for you, एक गिफ्ट तोहफा या उपहार कह सकते हैं हिंदी में, फॉर यू यानी कि तुम्हारे लिए। जो ये फॉर का यूज़ हुआ है ना, फॉर का कनेक्शन होना किसी से किसी चीज़ का, तो यहाँ पर गिफ्ट का कनेक्शन यू से है, तुम्हारे से है, यानी कोई चीज़ किसको इरादे से दी गई हो या किसी के लिए कोई चीज़ होना, इस सेंस में फॉर का यूज़ किया गया। फॉर प्रपोजिशन के भी बहुत सारे यूज़ होते हैं। बट योर, फिर आगे यहाँ पर सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है जो भी राजा ने बोला।
बट लेकिन योर मेजेस्टी, यहाँ पर योर मेजेस्टी का मतलब क्या होता है, हुजूर कह सकते हैं या महाराज कह सकते हैं। इससे एड्रेस करते हैं किसी किंग को, यानी किंग्स को, राजाओं को या रानियों को एड्रेस करने के लिए, संबोधन, अ, संबोधन करने के लिए यहाँ पर यूज़ किया जाता है। Your majesty, his majesty, her majesty, इस तरीके से यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद में वाई यानी डब्ल्यू एच वर्ड है, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। आर, आर के साथ में वर्ब में आई एन जी है तो कंटिन्यूस टेंस तो है वर्ब में I N G. Is M R के साथ वर्ब में आई एन जी लग जाता है तो वो प्रेजेंट का कंटिन्यूस टेंस होता है, रहा है, रही है, इस तरीके से। और डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड आता है ना, वॉट, वेयर, व्हेन, इस तरीके से। इसके बाद में हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग किया जाता है। आप सब्जेक्ट का प्रयोग कर देते हैं जो कि गलत होता है, यानी वाई के बाद में हेल्पिंग वर्ब है जिस भी सेंटेंस से रिलेटेड ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो ये प्रेजेंट का कंटिन्यूस टेंस है, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस की is M R helping verb होती है, उसके बाद में सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर मेन वर्ब के साथ I N G. Why are you giving this, यानी कि आप ये क्यों, गिव मतलब देना, तो आप मुझे क्यों दे रहे हैं, दिस यह है टू मी, यानी मुझे यह क्यों दे रहे हैं। किंग सैड, ये किसने पूछा, उसने यशवर्धन ने पूछा। फिर किंग ने आ, कहा, क्या कहा, से की सेकेंड फॉर्म, आई हैव के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म, हैज़ हैव के साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाती है तो परफेक्ट टेंस होता है, और हैज़ हैव के साथ आया तो प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस है ये। अगर हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती तो वो पास्ट का परफेक्ट टेंस होता। I have, I have heard, heard का मतलब सुना, दैट यू, हियर की हियर की थर्ड फॉर्म है ये हर्ड। आई हैव हर्ड, मैंने सुना है कि दैट यू आर अ, तो यहाँ पर आर के बाद में कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही ये सेंटेंस है। यू आर अ, तुम क्या हो, कोई कुछ है ऐसा बताने के लिए भी हम, यानी सब्जेक्ट की, सब्जेक्ट जो करता है उसकी स्टेट अवस्था के बारे में हम इज एम आर के थ्रू बताते हैं। अब क्या है, यू आर अ ग्रेट, तुम ग्रेट का मतलब महान या अच्छे, स्कॉलर का मतलब विद्वान हो सकता है, पंडित भी हो सकता है, तुम एक अच्छे महान विद्वान हो, महान पंडित हो, इस तरीके से। तो यहाँ पर अ ग्रेट स्कॉलर, आर के बाद में कोई एक्शन परफॉर्म नहीं हो रहा है। सो, इसलिए, इसलिए I am, एम के बाद में वर्ब में आई एन जी, यानी कि प्रेजेंट का कंटिन्यूस टेंस का ये सेंटेंस है। मैं आई एम गिविंग, मैं दे रहा हूँ, यू तुम्हें, दिस यह है गिफ्ट, यानी ये यह तोहफा तुम्हें दे रहा हूँ, इसलिए so, so I am giving you this gift. Yashvardhan said, Yashvardhan ने कहा, Your majesty हुजूर, यू आर गिविंग, अब ये भी कंटिन्यूस टेंस है, कंटिन्यूस टेंस का ही सेंटेंस है, जैसे इज एम आर के साथ वर्ब में आई एन जी। आप मुझे दे रहे हैं, मी यानी मुझे, दिस गिफ्ट यह है तोहफा, यह है गिफ्ट मुझे दे रहे हैं, क्योंकि बिकॉज यू हर्ड, हर्ड यहाँ पर वर्ब की सेकेंड फॉर्म, हियर की सेकेंड फॉर्म हर्ड, क्योंकि आपने सुना दैट की आई एम, यहाँ पर एम जो है, एम जो है ये वर्ब है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की ही मेन वर्ब है, मेन वर्ब के रूप में यहाँ पर, या फिर इसे जो है हम कह सकते हैं कि ये लिंकिंग वर्ब होती है, is am are was were linking verb होती है। इसके बाद में अगर हम एडजेक्टिव का या नाउन का यूज़ करते हैं, कर्ता की स्टेट अवस्था की बात करते हैं, तो ये वैसे इंग्लिश की ग्रामर में लिंकिंग वर्ब्स कहलाती है। आई एम, और आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि ये मेन वर्ब का यहाँ पर काम कर रही है। आई एम अ स्कॉलर, मैं क्या हूँ, मैं एक स्कॉलर हूँ, विद्वान हूँ। इफ़ यदि आपने सुना, मतलब कि आपने सुना कि मैं एक विद्वान हूँ, यदि टुमारो कल समवन यानी कि कोई, जैसे समवन हो गया, एनीवन हो गया, ये इनके साथ में जो भी वर्ब आएगी ये सिंगुलर सब्जेक्ट में माने जाएंगे, तो वर्ब में यहाँ पर एस या ई एस लगेगा अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस होगा। तो ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक वचन करता है, इसलिए से के साथ सेज, और सेज से हमको पता चला कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। अगर कल को आपको कोई कह देता है, बोल देता है दैट कि आई एम, एम भी यहाँ पर ये जो है मेन वर्ब का ही काम करे, इसके बाद में कोई जो है एक्शन परफॉर्म नहीं होगा। मैं हूँ अ, यानी कल को कोई आपको कह देता है कि मैं क्या हूँ, अ रॉग। रॉग का मतलब होता है आ, कह सकते हैं कि आवारा, बदमाश या दुष्ट, इस तरीके से कि मैं बदमाश हूँ, दुष्ट हूँ। क्या will you punish me, will के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ है, तो ये फ्यूचर का इंडेफिनेट सेंटेंस ही है, इंट्रोगेटिव है, हेल्पिंग वर्ब वाला। Is am are was were, ये जो हेल्पिंग वर्ब्स हैं इनसे शुरुआत होती है सेंटेंस की और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगा रहता है, तो ये भी इंट्रोगेटिव सेंटेंस होते हैं, ये हेल्पिंग वर्ब वाले हैं। विल यू पनिश दो तरीके से ही जो है इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाए जाते हैं, या तो हेल्पिंग वर्ब से शुरू होंगे या फिर डब्ल्यू एच फैमिली से शुरू होंगे। विल यू पनिश मी, तो क्या आप मुझे सज़ा देंगे अगर आपको कोई कह देता है कि मैं रॉग हूँ, मैं बदमाश हूँ, मैं दुष्ट हूँ, आवारा हूँ। प्लीज़, प्लीज़ से शुरू हो रहा है, इसके बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होगा, और अगर प्लीज़ वाला सेंटेंस नहीं होगा, शुरुआत में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी होगी, तो वो भी इम्परेटिव सेंटेंसेस होते हैं। शुरुआत में जैसे मैंने बताया, कमांड वाले, ऑर्डर वाले, रिक्वेस्ट वाले, इंस्ट्रक्शन वाले, एडवाइस वाले इम्परेटिव सेंटेंस। फिर आगे क्या है, प्लीज़ चेक, जांच लें, कृपया जांच लें, एंड कंफर्म, ये कंफर्म भी जैसे चेक की जैसे ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है।
यानी कि कंफर्म कर लेना, पुष्टि कर लेना, बिफोर के पहले, बिलीविंग यानी विश्वास करने से पहले, विश्वास करने से पहले क्या कर लेना, पुष्टि कर लेना, जांच लेना। वॉट यानी वॉट का यहाँ पर मतलब क्या नहीं है क्योंकि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस नहीं है, वॉट का मतलब यहाँ पर है जो, यानी जो अदर्स दूसरे, सेज जो अदर्स यानी दूसरे कहते हैं। यहाँ पर सेज में एस नहीं आएगा क्योंकि अदर्स जो है अन्यों की बात हो रही है, ये प्लूरल है तो से आएगा, यहाँ पर सेज नहीं आएगा क्योंकि सब्जेक्ट अगर प्लूरल होता है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का रूल होता है कि वर्ब में एस या एस नहीं लगेगा, तो इसमें नहीं लगेगा, तो इसको रिमूव कर दें। व्हाट अदर्स से यानी जो अन्य कहते हैं। Please check and confirm before believing यानी विश्वास करने से पहले जांच ले, पुष्टि कर लें जो अन्य कहते हैं। फिर आगे देखें यशवर्धन, तो यही यहाँ पर इसका जो है मेन मॉरल है, यानी कोई कह रहा है उसी बात पे विश्वास कर लेना नहीं, पहले खुद से आप उसे कंफर्म कर लें, चेक कर लें, किसी की कही हुई बातों पर विश्वास ना करें। यशवर्धन हैड प्रूव्ड, यशवर्धन ने हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी कि ये परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो पास्ट का परफेक्ट टेंस का ये सेंटेंस है। यशवर्धन हैड प्रूव्ड यानी प्रूव करना, साबित करना, तो साबित कर दिया था हिज यानी उसकी विजडम यानी उसकी बुद्धिमानी को उसने साबित कर दिया था। In front of preposition, in front of के सामने, किसके सामने, द किंग यानी कि राजा के सामने उसने अपनी बुद्धिमानी को साबित कर दिया था। तो यहाँ पर ये स्टोरी कंप्लीट हो जाती है। मैंने कोशिश की हर एक सेंटेंस को टेंस की हेल्प से समझाने की, तो उम्मीद है कि सारे जो सेंटेंसेज है वो आपको समझ में आए होंगे।